को ऐसे प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। कैसे अपराधी प्रवृत्तियों के पक्ष में वो खड़े हुए हैं।
है, क्योंकि हमारे देश में एक ऐसा निकम्मा और नाकारा प्रधानमंत्री है।
आपको मरना आना चाहिए, डूब मरना चाहिए आपको।
नमस्कार, the democratic mirror में आपका स्वागत है। इस वक्त हम जंतर मंतर, दिल्ली के जंतर मंतर, जहां पे तेईस अप्रैल से पहलवान संघर्ष समिति का धरना चल रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, एक तरफ मीडिया का हुजूम और दूसरी तरफ ये सामने जो आप नीले रंग का तिरपाल देख रहे हैं, इसके नीचे पहलवान है और काफ़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। हमारे साथ कुछ लोग हैं, इनसे हम बात करते हैं। आ, सर, आपका क्या नाम है?
जी, मेरा नाम भूदेव शर्मा है।
भूदेव जी, क्या लगता है सरकार बृजभूषण के खिलाफ कार्रवाई करेगी?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज हम तो बहुत शर्मिंदा हैं, क्योंकि हमारे देश में एक ऐसा निकम्मा और नाकारा प्रधानमंत्री है जो इस देश की बेटियां जब सड़कों पर बैठी हुई हैं, अपने न्याय की मांग कर रही हैं और प्रधानमंत्री के मुंह से एक चू तक नहीं निकल रहा है। जब किसान सड़कों पर बैठता है तो प्रधानमंत्री चुप रहते हैं। जब हमारे जवानों की शहादत होती है सरकार की कमी नाकामी के कारण, तब हमारा प्रधानमंत्री चुप रहता है। और आज हमारे देश की वो बेटियां जिन्होंने इस पूरे विश्व में इस भारत देश का नाम रोशन किया है, इस तिरंगे झंडे को लहराया है, और आज भी हमारा प्रधानमंत्री चुप बैठा हुआ है, उन आपराधिक प्रवृत्ति के सांसदों को बचाने का प्रयास कर रहा है जिसके खिलाफ सत्तर से अधिक मुकदमे दर्ज हैं, जो अपने मुंह से ये कबूल कर चुके हैं कि हमारा मैंने मर्डर किया है। तो हम तो बहुत शर्मिंदा हैं और मैं मानता हूं कि पूरा देश शर्मिंदा है, क्योंकि आज जिसके भी घर में माँ बहन बेटियां हैं, जो अपनी माँ बहन बेटियों की इज्जत करते हैं, वो निश्चित तौर पर शर्मिंदा होंगे, क्योंकि ये भी देश की बेटियां हैं, ये पूरे देश की बेटियां हैं।
ले, लेकिन बृजभूषण का कहना है कि वो इस्तीफा देने को तैयार है, लेकिन पहलवान घर जाएं और ये कांग्रेस इसके पीछे है जो ये सब कुछ धरना चल रहा है।
देखिए, दो हज़ार चौदह से पहले जो आंदोलन होते थे, क्या उनमें सभी में बीजेपी का ही हाथ होता था? आज उन बेटियों को न्याय मिलना चाहिए। अगर उनका साथ अगर विपक्षी पार्टियां दे रही हैं तो इसमें बुराई क्या है? देश के तिरसठ प्रतिशत लोगों ने भारतीय जनता पार्टी का साथ नहीं दिया है। अगर कोई भी अगर आंदोलन करता है तो क्या वो सब विपक्षी पार्टियां ही कर रही हैं? मैं कहता हूँ देश के सौ प्रतिशत लोगों को भी अगर कहीं पर भी उनके साथ अन्याय होता है तो देश के सभी लोगों को, विपक्षी पार्टियों को ही नहीं, देश के हर उस व्यक्ति को साथ में खड़ा होना चाहिए और इस अन्यायकारी सरकार के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। देश की बेटियां हैं वो, वो किसी की बेटियां नहीं है। इस देश का नाम रोशन किया है उन्होंने, इस देश का तिरंगा झंडा पूरे विश्व में लहराया है। अगर उनके साथ अन्याय होगा तो देश का प्रत्येक व्यक्ति उनके साथ खड़ा होगा। और मैं कहता हूं बृजभूषण जी को इस्तीफा नहीं देना चाहिए, उनको जेल में जाना चाहिए। वो कहते हैं इस्तीफा देने के लिए तैयार है, तीन महीने हो गए, एक कमेटी की रिपोर्ट तक को सार्वजनिक नहीं करने दिया गया, एफ I R दर्ज सुप्रीम कोर्ट करवा रहा है और आप कहते हो कि जांच वहां पर निष्पक्ष हो जाएगी। अरे बेशर्म हो, आपको तो शर्म आनी चाहिए। आप किस मुंह से जनता के बीच में जाते हो और किस मुंह से आप मीडिया में आकर के बोलते हो कि देश की बेटियां यहाँ बैठी हुई हैं और आप लोग उनको भी बांटने का प्रयास कर रहे हैं।
आ, मीडिया का एक वर्ग में ये खबर आई कि ये पहलवान नहीं है, एक वर्ग विशेष के अंदर इनको बांधने की कोशिश हो रही है, इस पर क्या कहना है?
देखिए, जब जब इस देश में, इस देश का अगर युवा अपने रोजगार के लिए आंदोलन करता है तो ये कहते हैं कि वो पाकिस्तानी है, खालिस्तानी है, ये युवा पढ़ाई नहीं करते हैं, ये वो लोग हैं जो स्टडी नहीं करते हैं लेकिन रोजगार मांग रहे हैं। किसान अगर आंदोलन करता है तो ये कहते हैं कि ये हरियाणा के हैं, ये उत्तर प्रदेश के हैं, ये किसान नहीं है, ये खालिस्तानी है। जवान अगर अपनी आवाज़ उठाते हैं तो ये कहते हैं कि ये तो जवान है ही नहीं, ये तो इन्होंने ये तो देश के गद्दार हैं। आज अगर अगर पहलवान अपनी आवाज़ उठा रहे हैं तो ये यही कह रहे हैं कि ये जाट हैं, ये ये हरियाणा के हैं। ये केवल और केवल इस देश को धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, क्षेत्रवाद के आधार पर बांटने का काम करते हैं। लेकिन जो निष्पक्ष जांच होनी चाहिए, जो जवाब देना चाहिए, उसका सीधा सीधा जवाब नहीं देना चाहते। लेकिन मैं इनको ये कहना चाहता हूं कि ये भारत देश कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक और आसाम से लेकर के गुजरात तक एक है। इस देश के अगर किसी भी व्यक्ति को अगर कोई परेशानी है तो पूरा देश उसके साथ खड़ा हुआ है, सरकार को उसके साथ न्याय करना चाहिए।
एक आखिरी सवाल कि क्या बृजभूषण को सरकार बचाने की कोशिश क्यों कर रही है? क्या यूपी में सरकार को कोई खतरा होगा अगर बृजभूषण पे कार्रवाई होती है तो?
बिल्कुल, देखिए, मैं उसके लिए नियम तक चेंज कर दिए गए। अगर उसकी अगर हिस्ट्री को जाने तो उसके कई बार पार्टियों ने अपने नियम बदले हैं। वो इतना बड़ा बाहुबली है, मैंने तो सुना है कि वो कई क्षेत्र में अपना प्रभाव रखता है, कई विधायकों में, और ये सरकार की प्रवृत्ति रही है। जिस देश में जो देश का सबसे बड़ा मंदिर जिसको बोला जाता है, वहाँ ये आतंकवादियों को, अपराधियों को शरण देने का काम कर रहे हैं। तो बृजभूषण भी उनमें से एक है। सरकार बचाने का काम कर रही है। इन लोगों को शर्म नहीं आती है ऐसे अपराधी प्रवृत्ति के लोगों को बचाते हुए? शर्म से डूब मरना चाहिए ऐसी सरकार को। ऐसे प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए कि ऐसे अपराधी प्रवृत्तियों के पक्ष में वो खड़े हुए हैं। एक तरफ कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और दूसरी तरफ उन अपराधियों को, यौन शोषण करने वालों के साथ आप खड़े हुए हैं। आपको मरना आना चाहिए, डूब मरना चाहिए आपको। देश आपको कभी माफ नहीं करेगा।
तो आपने देखा कि बड़ा आक्रोश है लोगों के अंदर और धीरे धीरे सरकार पर दबाव बढ़ेगा आने वाले समय में, और कहीं ना कहीं इस मामले में सरकार घिरती जा रही है। आप देख सकते हैं कि काफ़ी आज संडे का दिन है और भीड़ काफ़ी हो गई है। और ज़्यादा अपडेट के लिए आप डेमोक्रेटिक मिरर के साथ जुड़े रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।